chunav aayog यानी इलेक्शन कमीशन ने voter id card को सहजनी के झंझट से मुक्ति दे दी है। इसे भी जब चाहे तब आधार कार्ड की तरह डाउनलोड किया जा सकता है। chunav aayog ने 25 जनवरी से ई वोटर कार्ड की सुविधा शुरू कर दी है। chunav aayog ने नेशनल voter डे के दिन पर इपिक लॉन्च किया। इपिक का पीडीएफ संस्करण होगा, इसमें एडिटिंग नहीं की जा सकेगी। डिजिटल आई कार्ड में तस्वीर और सीरियल नंबर आदि के क्यूआर कोड भी होगा। अब आपको बताते हैं कि डिजिटल इपिक कार्ड की खास बातें क्या हैं। 25 जनवरी से 31 जनवरी के बीच पहले चरण में डिजिटल कार्ड सिर्फ नए वोटर्स को मिलेंगे। इसमें भी उन लोगों को ही आईडी कार्ड मिलेगा जिन्होंने अपने मतदान कार्ड के लिए आवेदन करते वक्त chunav aayog के साथ अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर किया है। उनके नंबर पर एक मैसेज भी आएगा जिसमें वो अपना डिजिटल कार्ड डाउनलोड कर सकेगा। अगर आपका नंबर chunav aayog में रजिस्टर नहीं है तो आपको डाउनलोड की सुविधा नहीं मिलेगी। ऐसे मतदान जिन्होंने अपने फ़ोन नंबर को chunav aayog के साथ रजिस्टर नहीं करवाया है, उन्हें नंबर लिंक करवाना होगा। डिजिटल मतदान पहचान पत्र आधार कार्ड की तरह ही पीडीएफ फॉर्मेट में होगा, मतलब इसमें किसी भी तरह का कोई भी बदलाव नहीं किया जा सकता। नए मतदाताओं को डिजिटल वोटर कार्ड की सुविधा के साथ साथ हार्ड कॉपी भी मिलेगी। इपिक को डिजिटल संस्करण कराने का कारण voter id card को जल्दी से जल्दी अपने वोटर्स तक पहुंचाना है। कई बार फिजिकल कार्ड पहुंचने में देरी हो जाती है, जिससे मतदाता voter डालने में यानी मतदाता वोट डालने से वंचित रह जाता है। सरकार द्वारा उपलब्ध कराए गए डिजी लॉकर में भी डिजिटल voter id card को स्टोर किया जा सकता है। डिजिटल कार्ड एक सुरक्षित क्यूआर कोड के साथ होगा। क्यूआर कोड के जरिए फर्जी voter id card की जांच की जा सकेगी। अब जानिए डिजिटल वोटर कार्ड कैसे डाउनलोड करें। डाउनलोड फिलहाल वही लोग कर सकेंगे जिन्होंने नए voter id card के लिए रजिस्टर किया है। उनके पास एक लिंक आएगा जो chunav aayog के पोर्टल पर ले जाएगा। वैसे खुद भी voter portal dot E C I dot G O V dot in पर लॉगिन करके डिजिटल आईडी कार्ड डाउनलोड किया जा सकता है। डाउनलोड के लिए इपिक के लिंक पर एडिट इपिक के लिंक पर क्लिक करें। एक फरवरी से जिन्होंने अपने मोबाइल नंबर chunav aayog में रजिस्टर करा रखे हैं, उन्हें एक लिंक आएगा और लिंक के ज़रिए वे कार्ड भी डाउनलोड कर सकेंगे। अगर आपको हमारा video pasand आया तो video को like करो, share करो और subscribe करो। video देखने।